और अब एक और बड़ी खबर छत्तीसगढ़ से आ रही है। सूत्र यह बता रहे हैं कि ढाई ढाई साल मुख्यमंत्री बनाए जाने के फॉर्मूले के लागू ना होने से T.S. Singh Deo नाराज हैं।
जी हां, और आप छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और उनके ही कैबिनेट मंत्री T.S. Singh Deo कल दिल्ली आ रहे हैं।
सूत्र और क्या क्या जानकारी दे रहे हैं यह भी आपको बताते हैं। सूत्रों के हवाले से मिल जानकारी मिल रही है कि दोनों नेता दिल्ली में छत्तीसगढ़ के प्रभारी पीएल पुनिया और इसके साथ साथ राहुल गांधी से मुलाकात करेंगे। पिछले दिनों T.S. Singh Deo पर एक विधायक ने गंभीर आरोप लगाए थे और इस कड़ी में अब दोनों के दोनों नेता दिल्ली दौरे पर पहुंचेंगे।
बिल्कुल, तो अब देखना होगा कि क्या बात यहां पर की जाती है। छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल भी कल दिल्ली आ रहे हैं, राहुल गांधी से मुलाकात करने वाले हैं। अब देखना होगा कि इस मुलाकात में क्या बातचीत होती है, क्या हल निकल करके सामने आता है, क्योंकि बताया जा रहा है कि T.S. Singh Deo नाराज चल रहे हैं इस फैसले से।
कुर्सी की खींचतान और कुर्सी के लिए क्या क्या नहीं होता है। अब छत्तीसगढ़ में कांग्रेस में मुसीबतों का ये जो आ, कह रहे हैं वो टूट पड़ा है, मुसीबतें टूट पड़ी एक साथ। पंजाब बड़ी मुश्किल से संभला और अब छत्तीसगढ़ में स्थितियां ये हैं कि T.S. Singh Deo जो कि एक बड़े नेता है कांग्रेस के, वो नाराज बताए जा रहे हैं। और ढाई ढाई साल का जो एक पहले कॉम्बिनेशन बताया जा रहा है कि एक फॉर्मूला सुझाया गया था, उससे नाराजगी है, मुख्यमंत्री में भी नाराजगी है। छत्तीसगढ़ के सीएम इसी कड़ी में दिल्ली पहुंच रहे हैं, प्रभारी हैं पीएल पुनिया, उनके साथ मुलाकात करेंगे और राहुल गांधी के साथ मुलाकात करेंगे।
तो देखना होगा इस मुलाकात में क्या निकल के सामने आता है। पिछले दिनों देखिए किस तरीके से यहां पर बातचीत की जा रही थी। पिछले दिनों T.S. Singh Deo पर एक विधायक ने भी गंभीर आरोप लगाए थे और बताया जा रहा है कि T.S. Singh Deo इसके लिए बघेल को ही जिम्मेदार मानते हैं।
अब यहां बड़ा सवाल यह है कि क्या क्या दिल्ली में जो मैटर है वो सुलझ पाएगा या नहीं। रंजीता झा हमारी संवाददाता इस खबर पर आपको विस्तार से जानकारी देंगी। रंजीता, इस वक्त चल क्या रहा है ये आप दर्शकों को विस्तार से जानकारी दें और दिल्ली कब तक पहुंचेंगे दोनों के दोनों लीडर्स, किन किन से मुलाकात का कार्यक्रम है, क्या क्या प्रस्तावित है, जो जो जानकारी आपके पास है दें।
देखिए, Bhupesh Baghel और T.S. Singh Deo की जो लड़ाई है वो लंबी लड़ाई है, काफी समय से ये चल रहा है। ढाई ढाई साल के मुख्यमंत्री पद को लेकर दावेदारी हो रही है। एक तरफ Bhupesh Baghel और जो छत्तीसगढ़ के कांग्रेस के प्रभारी हैं पीएल पुनिया, उन्होंने पहले भी कह दिया कि ये मामला कहीं से है ही नहीं, ढाई साल का कोई अग्रीमेंट या कोई भी बातचीत राहुल गांधी के सामने या कांग्रेस नेतृत्व के सामने नहीं हुई थी। और Bhupesh Baghel का मीडिया में ये कहना हुआ था, जो लास्ट स्टेटमेंट उन्होंने इस पूरे मामले पर दिया था उसमें उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं हुई है, लेकिन आलाकमान जब कहेगा मैं सीएम पद से हट जाऊंगा। लेकिन ये लड़ाई जो है वो T.S. Singh Deo और Bhupesh Baghel की है। सूत्रों के हवाले से जो खबर निकल कर आ रही है, मुख्यमंत्री आज शाम तक दिल्ली पहुंच रहे हैं और कल दोपहर राहुल गांधी के साथ मुलाकात हो सकती है Bhupesh Baghel और T.S. Singh Deo को लेकर। समय अभी तक तय नहीं किया गया है कि किस समय ये मुलाकात होगी, लेकिन जो आपसी टसल चल रहा है छत्तीसगढ़ में, आपको याद होगा इससे पहले एक कांग्रेस के जो विधायक हैं बृहस्पति सिंह, उन्होंने भी T.S. Singh Deo पर जब आरोप लगाए थे, कहा था कि उनको जान से मारने का काम जो है वो T.S. Singh Deo के द्वारा या उनके इशारे पर किया गया था, जिसके बाद T.S. Singh Deo ने विधानसभा से सत्र के दौरान वो बाहर निकल गए थे और उन्होंने कहा था कि सरकार को इस पर स्पष्टीकरण देने की जरूरत है। उस लड़ाई को भी इसी से जोड़ा जा रहा है कि आपसी जो खींचतान चल रही है Bhupesh Baghel और T.S.
लेकिन अगर यही हालात रहे Congress party के अंदर, आपसी कलह खत्म नहीं हुई तो वहां पर जो हालात होंगे राजीव वो ज्यादा बेहतर नहीं होंगे।
सिंहदेव की, इस वजह से ये है।
बहुत बहुत शुक्रिया रंजीत आपका इस खास जानकारी के लिए।